सब्सक्राइब कीज़े शेकावट टेकनिकल को और जोइन कीज़े हमारे टेक फेमिली को इधन आयेंगे वह स में सभी कोई अप्डेट मिल जाएगा चलिए बात कर लेते हैं क्या कुछ इंट्रस्टिंग फीचर्स आया हैdd क्या कुछ नया में फीचर देखने को अपर कर लेते हैं MIUI 9.6.2.0 कुछ interesting features की उससे पहला आपको बता दूँ कि यह stable update है और 220 MB का यह update आपको मिल जाता है अगर आपने update नहीं किया तो update कर दिखे आपके update रम जागी चेक किजिए वहाँ पर update आ गया होगा आप चलिए बात कर लेते से कुछ interesting features की यहाँ पर लिखाव है new, new में लिखाव है me AI voice assistant इसका मतलब के आप simple दरीके से आपको बताता हूँ मैं देखिए चाइना रोम के अंदर ही support करता है me AI voice यह आप सभी जानते हैं वो Chinese language में ही support करता है यह तो आप सभी जानते हैं लेकिन यहाँ पर mention किया है इसका मतलब क्या है दोस्तो इसका मतलब यह कि आपको पहले WeChat Tech नाम का एक एप आता है वो डाउंलोड करना पड़ेगा डाउंलोड करने के बादे महाँ आप मी आइडी होती है आप साइनिन किया हूआ है वहां से मी आइडी से साइनिन करना पड़ेगा उस एप के अंदर उस अप करने सब मी आइडी से साइनिन कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली असिस्टेंट का ओप्चन आ जाएगा वह अलागा पता नहीं है कि चायनीज में आएगा ये इंग्लिश में आएगा बट यहां पर mention किया तो शायद English में भी आ सकता है, मैंने check नहीं किया, इसके उपर एक dedicated video बढ़ाऊंगा मैं, तो तब तक वेट कीजिए, या फिर कर लिजिए, वीचेट नम का app, app download, और उसमें आपको sign कर लिजिए, और check कर लिजिए, कि Chinese में आता है, या फिर English में आता है, दोस्तो अगला interesting feature में साम निकल गाता है, वो आता है, home screen की उपर, home screen की उपर क्या है, यहां पर लिखावा, deleted shortcut for moving data and manage second space, इसका मतलब का है, अगर आप second space का use करते हैं, तो आप ने देखा हो, कभी-कभी-कभी, हमेशा एक icon आ जाता है, या आपको click करते हैं, तो second space में चिले आते हैं, आप वहाँ से वापस आ सकते हैं, तो अगर उसको hide करना चाहते हैं, तो बड़े ही अराम से hide कर सकते हैं, फिर delete कर सकते हैं, तो यह option में beta version में पहले ही आ गया था, stable version में अभी दिया गया है, तो आप अगर second space का use करना चाहते हो, आप source ले गया और इसको click करके ना लब किया दोस्तों, तो कभी-कभी आप second space settings में जाते हैं, तो वहाँ पे आपको option मिल जाता है, second space का, अगर आप उसको hide करना चाहते हैं, तो बड़े अराम से hide कर सकते हैं, यह feature भी beta version में पहले ही आ गया था, hide करना बिलकुल आसान है, simple तरीका है, आपको second space settings में आपको second space क option मिल जाएगा, उसके उपर जैसे tap करेंगे, आप tap करने के बाद आपको hide को option मिल जाएगा, उसके उपर click करके, आप pin pattern password की जाएगे, आप बड़े अराम से hide कर सकते हैं, तो यह एक interesting feature है, second space में किसी को आपको नहीं ले जाना है, तो आप उसको hide करवा सकते हैं, hide कर सकते हैं तो यह भी interesting feature है, उसको भी आप use कर सकते हैं, अगला feature आता है, मी apps के नदे, feature नहीं बोल सकते हैं, मी app को completely change कर दिया गया है, हाला कि beta और समय पहले ही change कर दिया गया है, लेकि मी apps जो होते हैं, उनमें काफी कुछ changes लाया गया है, जैसे कि एक side scrolling होता है, वो feature add कर दिया गया है उसके लावा new user experience है, वो भी कर दिया है, मतलब interface जो है, वो completely change कर दिया है, वहाँ पे आपको अलग-अलग options देखने हो मिल जाएंगे, आप अगर use करते हैं, मैं तो use करता हूं, वैसे use करने लाइक चीज है, लेकिन आप कादर आपकी use करना है, तो कर सकते हैं, वैसे मैं तो use नहीं करता हूं, वैसे को, बाकि अगर आप चेक करेंगे, तो आपको समझ में आ जाया, क्या कुछ interesting features आए है, तो सब बात कर लेते हैं, कुछ अलग features की, जो अप्डेटर एप में या फिर यहां पर challenge लोग होता है, उसमें नहीं लिखावा है, उसमें नहीं लिखावा भी तो अब यहां जाया था, उसमें थोड़ा से confusion हो रहा है मुझे, लेगि मेरे सबसे पहले अप्रेल के महीने का था और अभी मही के महीने का security page का update दे दिया गया, तो अच्छी बात दिया गया तो नहीं दिया गया तो पहले वाल ता तो दे दिया जाएगा, च्छे महीने का update आने वाले update के अंदर, उसके अलावे क्या interesting feature है, तो उपर आगर आप screen के उपर देखते हैं, सबसे उपर top bar के अंदर देखते हैं, वहाँ पे आप कुछ वोल्टी का icon है, उसको change कर दिया गया, आप screen के उपर देख पार है कुछ इस तरह का icon दे दिया गया है, हालागे आप चोटा सा कर दिया गया, इसको VOLT, डिजाइन में भी काफी कुछ अच्छा लगता है, देख रहे के अंदर और जो बाहर होते है, इसके उपर जो space होता है, वह आप काफी कुछ अच्छा मिलने वाला है, तो यह कुछ interesting feature आता है, उसका लाव जो RAM management है, वह भी काफी कुछ अ वह भी काफी कुछ अच्छा कर दिया गया, इसके उपर में अलग वीडियो बनाऊंगा, बैटरी के उपर भी, लेकिन मैं कुछ चेक करूंगा, एक दिन मोबाल रिक्वेस्ट करके माऊंगा, दे दो, दे दो, लेकिन वो देंगे, नहीं देंगे, वो अलग बात है, लेकिन वीडियो एट का ओप्शन आता है, जहाँ आप वीडियो पर एट कर सकते हैं, वहाँ पर भी कुछ अलग अलग इंटरस्टिंग वीडियो बनाऊंगा, तो वीडियो अगर बनाऊंगा, तो आपको बास नोटिविशन कैसा बहुँचेगा, नोटिविशन तब आप में बेल आगेन में दबा लिए, ताकि मिए जो वीडियो बनाऊंगा, तो आपकी बास नोटिविशन पहुच जाए और बड़े आराम से आप देख पाएं, तो फाइनली आज की वीडियो में ता ही था, आगर वीडियो पसना आगे तो इस वीडियो को लाइक करना ना बोल से वीडियो को शेयर करना ना बोले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब परना तो बिल्कुल भी ना बोले, तो मैं मिलता हूँ अगले एक्साइटिंग वीडियो में तो तो के लिए जैहिन, पन्ने मात्रम